इंडिया में MBBS डिग्री लेने के लिए अभी नेक्स्ट यानी नेशनल एग्जिट टेस्ट एग्जाम देना होगा। ये एग्जाम MBBS के फाइनल ईयर के पार्ट टू में लगेगा। जैसे ही हर एक स्टूडेंट का फाइनल ईयर खत्म हो जाता है, पूरा उसका MBBS course कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद में नेक्स्ट एग्जाम लगेगा। और ये नेक्स्ट एग्जाम अभी 2019 batch से लगने की पॉसिबिलिटी हो गई है। अभी एनएमसी ने पूरी तैयारी कर ली है इसके बारे में कि इस साल दिसंबर मंथ में ये नेक्स्ट एग्जाम लागू हो जाए। इसके लिए अभी जो फाइनल ईयर के बच्चे हैं, जो 2019 batch के स्टूडेंट हैं और फाइनल ईयर में हैं, अभी MBBS कर रहे हैं फाइनल ईयर में पार्ट टू में, तो उन बच्चों में एक डर बैठा हुआ है कि अभी क्या नेक्स्ट का एग्जाम होगा, कैसे होगा, कहीं हम फेल तो नहीं हो जाएंगे, किस प्रकार से एग्जाम होगा, क्योंकि ये दिसंबर में पहली बार इंप्लीमेंट होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। एनएमसी ने सितंबर 23 तक के लिए इसको एक्सटेंड किया था कि सितंबर 23 के बाद ये नेक्स्ट लागू किया जाए, तो वो अभी सितंबर में इसका टाइम खत्म हो जाएगा और दिसंबर से ये एग्जिट टेस्ट लागू होने की पॉसिबिलिटी है। यहां पर एक प्रॉब्लम ये आएगी कि हर एक स्टेट का जो फाइनल ईयर है वो एक साथ नहीं है, यानी कि हर एक स्टेट में 2019 का फाइनल ईयर दिसंबर में सभी स्टेट में खत्म नहीं हो रहा है। किसी किसी स्टेट में अभी फाइनल ईयर के एग्जाम अभी रिसेंटली हुए हैं, किसी में एग्जाम होने भी हैं थर्ड ईयर के, वो स्टूडेंट फाइनल ईयर में होंगे। एक यहाँ थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है कि दिसंबर में 2019 के सभी बच्चों का नेक्स्ट एग्जाम कंडक्ट कर पाना मुश्किल होगा। अभी ये कैसा होगा कि कुछ बच्चों का दिसंबर में हो जाए, कुछ का जून, क्योंकि ये दो बार शेड्यूल रखा गया है नेक्स्ट एग्जाम के लिए, एक बार दिसंबर में रखा गया है और एक बार जून में रखा गया है। तो हो सकता है जिन स्टेट्स में 2019 batch के फाइनल ईयर के एग्जाम लेट हो रहे हैं वहां जून महीने में कंडक्ट करवाया जाए नेक्स्ट एग्जाम, और जिनके अभी दिसंबर में ही कंप्लीट हो रहे हैं, जनवरी में कंप्लीट हो रहे हैं, उनका दिसंबर में एग्जाम कंडक्ट करवाया जाए। तो इसके लिए अभी एनएमसी ने कोई गाइडलाइन तो नहीं दी है, लेकिन इतना जरूर दिया है कि अभी इस नेक्स्ट एग्जाम के लिए स्टूडेंट में स्ट्रेस कम करने के लिए एक वेबिनार रखा जा रहा है। एनएमसी के जो चेयरमैन हैं उनके द्वारा ये वेबिनार रखा जाएगा और ये 27 जून 23 को, 27 जून 23 को आ, ये टू एंड थर्टी पी एम पर होगा, यानी कि ये टू एंड थर्टी पी एम पर होगा ये 27 जून को।
इसमें सभी फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स अटेंड करेंगे इसको और फैकल्टी है वो भी इसको अटेंड करेगा हर एक medical college की। तो इससे एक यहाँ पर पॉसिबिलिटी ये बन रही है कि जब 27 जून को इसके बारे में वेबिनार है तो ये ऐसा महसूस होता है कि ये 2019 batch से ही लागू हो जाएगा, क्योंकि अभी फाइनल ईयर 2019 batch का ही चल रहा है। तो ये 19 batch से ही स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है और एनएमसी इसके लिए दिसंबर में ही लागू करने की पूरी पूरी कोशिश कर रहा है। अब इसके लिए जो वेबिनार है उसके लिए पहले एक मॉक प्रैक्टिस करवाई जाएगी। ये 26 जून को दो बज के तीस मिनट दोपहर में करवाई जाएगी ताकि इसमें कोई टेक्निकल ग्लिच ना हो सके वेबिनार से पहले। इसलिए 26 जून को ये इसका एक मॉक प्रैक्टिस किया जाएगा। तो उस वेबिनार में स्टूडेंट को समझाया जाएगा उसमें कि किस प्रकार से ये नेक्स्ट Exam होगा। वेबिनार का जो लिंक है वो भी यहाँ दिया गया है, उसका लिंक दिया गया है, इस पर होगा। तो फाइनल ईयर के स्टूडेंट इसको अटेंड करेंगे। और अभी जो स्टूडेंट में डर बैठा हुआ है कि नेक्स्ट Exam में कैसा क्या पेपर आएगा, तो इसमें डरने की कोई जरूरत नहीं। पहले जैसे यूनिवर्सिटी Exam हुआ करता था उसी प्रकार से ये Exam भी होगा, तो इसमें डरने वाली कोई बात नहीं है। ये मैं आपको एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूं। 28 दिसंबर 2022 को एनएमसी ने एक ड्राफ्ट तैयार किया था, उसमें इसके बारे में बताया था। इसका वैसे मैंने वीडियो भी बना दिया था कि इसमें जो पेपर होंगे वो छह पेपर होंगे। इसमें जो तीन पेपर होंगे मेन पेपर होंगे और तीन पेपर होंगे सब पेपर होंगे। और इसमें 120 आइटम्स होंगे मेन पेपर में, 60 आइटम्स होंगे सब पेपर में। जो मेन पेपर होगा मेडिसिन, सर्जरी और ओबीजी का होगा, ये थ्री आवर्स का पेपर होगा इसमें। इसके बाद में जो सब सब्जेक्ट का पेपर होगा वो होगा पीडिया, ईएनटी और ऑप्थाल का, ये वन एंड हाफ आवर्स का पेपर होगा। इसके बाद में जो इसका टाइम शेड्यूल रहेगा, जैसे कि मेडिसिन का पेपर होगा थ्री आवर्स का होगा, उसके बाद में टू आवर्स का ब्रेक होगा और उसके बाद में टू आवर्स के बाद में पीडिया का पेपर शुरू हो जाएगा वन एंड फिफ्टी आवर्स का, वन एंड हाफ आवर्स का पेपर होगा। नेक्स्ट डे रेस्ट होगा, फिर सर्जरी का पेपर होगा, सेम वही थ्री आवर्स का पेपर होगा, टू आवर्स ब्रेक होगा और इसके बाद ईएनटी का पेपर होगा वन एंड हाफ आवर्स का। इसके बाद ओबीजी का पेपर होगा थ्री आवर्स का, टू आवर्स ब्रेक रहेगा और ऑप्थाल का पेपर होगा वन एंड हाफ आवर्स का। तो इस प्रकार से ये टाइम शेड्यूल रहेगा और यूनिवर्सिटी Exam के समकक्ष ही ये पेपर होगा। इसमें ऐसा नहीं है कि पेपर में बहुत कुछ ऐसा आने वाला है जो आपने पढ़ा नहीं है। जो नेक्स्ट Exam होगा स्टेप वन होगा, second वीक दिसंबर में होगा और उसका Result second वीक जनवरी में आ जाएगा। इसके बाद इसके बाद नेक्स्ट वन के दो Exam होंगे, एक नेक्स्ट वन होगा, नेक्स्ट टू होगा। इसके साथ साथ एक यूनिवर्सिटी Exam भी होगा जो अभी तक आपका होता आया है।
यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम पहले भी होता था फाइनल ईयर के बाद में, और वो अभी भी होगा, नेक्स्ट लागू होने के बाद भी यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम होगा, यूनिवर्सिटी लेवल का एग्ज़ाम होगा, यूनिवर्सिटी इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाई गई। तो ये फ़र्स्ट वीक ऑफ़ जनवरी में होगा और फोर्थ वीक ऑफ़ जनवरी में इसका Result आ जाएगा। इसके बाद इंटर्नशिप फरवरी से शुरू हो जाएँगी। जो ये टेस्ट क्वालिफाई करेंगे second वीक में दिसंबर में जो नेक्स्ट एग्ज़ाम लगेगा और यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम लगेगा, ये क्लियर करने के बाद में फ़र्स्ट फरवरी से इंटर्नशिप शुरू हो जाएँगी और ट्वेंटी एट्थ फरवरी तक ये इंटर्नशिप रहेगी। इसके बाद नेक्स्ट टू होगा second वीक मार्च में ये इंटर्नशिप करने के बाद में, और इसके बाद अप्रैल में उसका Result आ जाएगा। और जो पोस्ट ग्रेज के admission होंगे पीजी के, ये मई जून में हो जाएँगे और कोर्सेज है फ़र्स्ट जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा। तो ये सारा का सारा नेक्स्ट एग्ज़ाम का शेड्यूल है। मेरे पास काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे कि क्या इस बार नेक्स्ट लागू हो जाएगा, तो ये पूरी पॉसिबिलिटी बन गई है कि इस बार दिसंबर से नेक्स्ट लागू होने की पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि एनएमसी ने इसके लिए पूरी तैयारी कर ली है। और फिर भी हमें कल के वेबिनार में कुछ इसमें आइडियाज़ लग जाएँगे कि किस प्रकार का ये पेपर होगा, क्या होगा आगे। तो जैसे भी इसके बारे में आउटकम निकल के आएँगे हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो ये जानकारी थी नेक्स्ट एग्ज़ाम के बारे में। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।